बिस्मिल्य रह्मान रहिम अस्सलामु अलाइकुम रह्मतुल्लाहिव बरकातुहु आज हम ढोकले की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाले हैं उम्मिद है आपको बहुत पसंद आएगी तो चलिए देख लेते हैं हमें इसे किस तरह से बनाना है यहाँ पर हम एक बाउल ले आएंगे अगर आप ऐसे छान कर लेंगे तो ढोकला बनाएंगे तो चनी करके ही विसन आप इस्तेमाल करें और यहाँ पर एक कटोरी ले ले लेंगे और उसमें हम आदा कप पानी ले ले लेते हैं हफ टेबले स्पून शकर शामिल कर लेते हैं अब इसमें हम वन टी स्पून वाइट विनेगर शामिल करेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे और वन टी स्पून आईल शामिल करके इसे मिक्स कर लेना है फिर से आदा कप पानी शामिल करते हुए हमें इसे अच्छे से 5-6 मिनट तक ऐसे ही चलाते हुए मिक्स कर लेना है आप देख रहे हैं मैं किस तरह से चला रही हूँ इस विसकर को ऐसे मिक्स कर लेना है अगर आपके पास ये विसकर नहीं है या इलेक्ट्रिक बीटर है तो आ देखे अब इसे हमें साइड में रख देना है अब यहाँ पर हमें एक केक टिन लेंगे केक टिन को हमने अच्छे से ऑईल से ग्रेस कर लेना है और मैंने यहाँ पर एक पैन को ग्यास पर रख दिया है और उसमें मैंने तीन कप पानी शामिल करते हुए एक स्टैन लगा लि अब यहाँ पर पानी अच्छे से बॉइल हो रहा है तो अब यह बैटर लेंगे यह 20 मिनट हो गए है मैंने इसको रखे तो अब इसे ले लेते हैं और इसमें हम 1 टी स्पून बेकिंग सोडा शामिल कर लेते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है यह देखे अच्छे से ए अब तीन में निकाल लीजिए और इसे निकाल कर अब जो बॉयल हो रहा है पानी उसमें हमें ये रख देना है और इसे धाख देना है और 15 से 20 मिनट तक आपको इसे बेक ले ले लेना है बीच-बीच में एक से दो बार आप इसे चेक कर सकते हैं अठरा मिनट हो गए हैं तो मैंने इसे खोल कर देख लिया है यह देखे यह अच्छे से फूल गया है ढूकला और बहुत अच्छा बेक भी हुआ है यह आपको मैं इस टीक से बताती हूँ यह देखे इस टीक क्लियर है इसका मतलब है ढूकला बनकर तैयार हो गया है आप चाह के इसे हमें निकाल कर ठंडा कर लेना है एक स्टैंड पे रख दीजिए और इसे ठंडा होने दीजिए अब जब तक यह ठंडा हो रहा है हम इसका थड़का बना लेते हैं तो यहाँ पर मैंने एक प्यान ले लिया है उसमें थोड़ा सा ओईल ले लेना है वन टी स्पून शामिल कर लेते हैं और इसे अच्छे से तड़कने देते हैं और ग्यास की फ्लेम को बन कर देना है उसमें कड़ी पता शामिल कर लेना है जो कड़ी लियूज होते हैं और चार हरी मिचोब को ऐसे चीर कर शामिल कर लेना है अच्छे से मिक्स कर लिजिए और फिर हमें इसमे आदा कप पानी शामिल कर लेना है half table spoon शकर शामिल कर लेते हैं half table spoon नमक शामिल कर लेते हैं और ग्यास की flame को on कर देते हैं और इसे अच्छे से boil होने देते हैं ये देखें, ये अच्छे से boil हो रहा है अब ग्यास की flame को हम बन कर देंगे अब इसे side में रख देते हैं ठंडा होने के लिए और यहाँ पर यह ढूकला ठंडा हो गया है और इसे हमें side से किनारों से ऐसे निकाल लेना है और इसे एक plate लगा लेंगे और उपर से थोड़ा सा tap कर लेना है यह देखिए ऐसे tap करने के बाद यह आराम से आहिस्ता से निकलेगा लिकिने से अच्छे से ठंडा कर लेना है तभी यह ढोकला केक्ठीन से अच्छे से निकल जाएगा नहीं तो यह तूट भी सकता है अब यह देखिए इसे हमें side से cut करके side में रख देना है और इसके ऐसे छोटे छोटे pieces हम cut करके ले लेते हैं यह बहुत ही ज्यादा spongy बना था बहुत ज्यादा testy भी था आप इस recipe को एक बार जरूर ट्राइ करें अब यह जो तड़का हमने बना कर रखा था यह इसके उपर सारा लगा लेते हैं इस तरह से अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो subscribe किये बेना ना जाएं अगर आपको मेरे recipes पसनाती हों तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने family और friends में share कीजिए अब हम धोकले की साथ खाने वाली चटनी बना लेते हैं तो हमने यहाँ पर हरा धनिया लिया है दो हरी मिर्चों को टुकड़े कर लिये हैं और एक इंच अद्रकट कुड़ा ले लिया है और यह जो धोकला हमने side से निकाल के रखा था किनारों का वो उसमें शामिल कर लेना है और उसमें थोड़ा सा नमक और पानी शामिल करके इसे ऐसे पीस कर चटनी बना लेनी है यह चटनी धोकलों के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है आप इसे जरूर ट्राइ करें तो चलिए यहाँ पर चटनी बन के तयार है धोकला भी तयार है हम इसे serving plate में निकाल लेते हैं तो कैसी लगी आपको यह recipe अगर आपको यह recipe पसंद आई हो तो मेरी recipe को ज्यादा से ज्यादा अपने family और friends में share कीजिए अगर मेरी channel पर नए है तो subscribe किये बिना ना जाएं अच्छी अच्छी recipes के लिए मेरे channel पर एक बार जरूर visit कीजिए दुआओं में याद रखिए Thanks for watching, Allah Hafiz